ओम शान्ती आज 2 सितंबर 2021 के महावाक्य हैं बाबा की मूरली का सार है मिठे बच्चे तुम अपनी तकदीर भोईशन नई दुनिया के लिए बना रहे हो यह तुम्हारा राजयोग है ही नई दुनिया के लिए प्रशन है तकदीरवान बच्चों की मुख्य निशानिया क्या होंगी बाबा ने कहा तकदीरवान बच्चे काइदे सिर शिरिमत पर चलेंगे कोई भी काईदे के विरुद्ध कारे करके अपने को बाप को ठगेंगे नहीं उन्हें पढ़ाई का पूरा-पूरा शौंख होगा समझाने का भी शौंख होगा पास्विद ओनर्बन स्कॉलर्शिप लेने का पुरुशार्थ करेंगे कभी किसी को दुख नहीं देंगे, कभी कोई उल्टा करम नहीं करेंगे गीत है, तकदीर जगाकर आई हो ओम शान्ती, मीठे मीठे रुहानी बच्चों ने गीत सुना नयों ने भी सुना, तो पुरानों ने भी सुना, कुमारियों ने भी सुना ये पाटशाला है, पाटशाला में कोई ना कोई तकदीर बनाने जाते हैं, वहाँ तो अनेक प्रकार की तकदीर है, कोई सर्जन बनने की, कोई बैरिस्टर बनने की तकदीर बनाते हैं, तकदीर को एम अबजेक्ट कहा जाता है, तकदीर बनाने बिगर पाटशाला में क्या पढ़ेंगे, अब यहाँ बच्चे जानते हैं, हम भी तकदीर बनाकर आए हैं, नई दुनिया के लिए अपना राज्य भाग्य लेने, यह है नई दुनिया के लिए राज योग, वह है प वह बनते बनते, अब पुरानी दुनिया का टाइम बहुत थोड़ा रहा है, वह तो खतम हो जाएगा, वह तकदीर है इस मृत्यु लोग के लिए, इस जनम के लिए, तुम्हारी पढ़ाई है नई दुनिया के लिए, तुम नई दुनिया के लिए तकदीर बनाकर आए हो, नई दुनिया में तुमको राज्य भाग्य मिलेगा, कौन पढ़ाते हैं, बेहत का बाप, जिससे ही वर्षा पाना है, जैसे डॉक्टर लोगों को डॉक्टरी का वर्षा मिलता है अपनी पढ़ाई का, अच्छा जब बुढे होते हैं, तब गुरू के पास जाते हैं, क्या चाहते हैं, कहते हैं, हमको शान्ती धाम जाने की शिक्षा दो, हमको सदगती दो, यहां से निकल शान्ती धाम ले जाओ, बाप से भी वर्षा मिलता है इस जनम के लिए, बाकि गुरू से तो कुछ नहीं मिलता, टीचर से कुछ ना कुछ वर्षा पाते हैं, क्योंकि आजीवी का तो चाहिए ना, बाप का वर्षा होते हुए भी पढ़ते हैं, कि हम भी अपनी कमाई करें, गुरू से कमाई कुछ नहीं हुई, हाँ, कोई-कोई गीता अच्छी रिती पढ़कर फिर गीता पर भाशन आदी करते हैं, यह सब है अल्पकाल सुख के लिए, अब तो इस मृत्यू लोक का अंत ह तुम जानते हो हम नई दुनिया की तकदीर बनाने आए हैं, यह पुरानी दुनिया खतम हो जानी है, बाप की वह अपनी मिलकियत भी सब भसम हो जाएगी हाथ फिर भी खाली जाएंगे अभी तो कमाई चाहिए नई दुनिया के लिए पुरानी दुनिया के मनुश्य तो वह कर नहीं सकेंगे नई दुनिया की कमाई कराने वाला है ही शिव बाबा यहां तुम नई दुनिया के लिए तकदीर बनाने आए हो वह बाप ही तुम्हारा बाप भी है, टीचर भी है, गुरू भी है और वह आते ही हैं संगम पर भविश्य के लिए कमाई सिखलाने, अब इस पुरानी दुनिया में तो थोड़े रोज हैं यह दुनिया के मनुष्य नहीं जानते, तुम बच्चे जानते हो नई दुनिया के लिए, यह हमारा बाप, टीचर, सत्गुरू है, बाप आते ही हैं, शान्ती धाम, सुख धाम में ले जाने, कोई तकदीर नहीं बनाते, गोया कुछ भी समझते नहीं हैं, एक ही घर में इस्त पढ़ती है, उरुष नहीं पढ़ता, बच्चे पढ़ेंगे, माबाप नहीं पढ़ेंगे, ऐसे होता रहता है, शुरू में परिवार के परिवार आये, परंतु माया का तुफान लगने से, आश्चरेवत सुननती, कथनती, बाप को छोड़ चले गए, गाया हुआ है, परिवांती, फिर भी हाय कुदरत, ड्रामा की, ड्रामा की ही बात हुई ना, बाप खुद कहते हैं, ओहो ड्रामा, ओहो माया, किसको फारकती दे दी, इस्तरी पुरुष एक दो को डायोर्स देते हैं, बच्चे बाप को फारकती देते हैं, यहां तो वह नहीं है, यहां तो डाइवोर्स दे ना सकें, बाप तो आए हैं बच्चों को सच्ची कमाई कराने, बाप थोड़े किसको खड़े में डालेंगे, बाप तो है ही पतित पावन, रहम दिल, बाप आकर दुख से लिबरेट करते हैं, और गाइड बन साथ ले जाने वाला है, ऐसे कोई लौकिक गुरू नहीं कहेंगे, कि मैं तुमको साथ ले जाऊंगा, शास्त्रों में है भगवा नुवाच, मैं तुम सब को ले जाऊंगा, मच्छरों सद्रश्य सब जाने हैं, तुम बच्चे अच्छी रिती जानते हो, अभी हमको जाना है घर, यह शरीर छोड़ना है, आप मुए मर गई दुनिया, अपने को सिर्फ आत्मा समझ बाप को याद करना है, यह तो पुराना चोला चीची है, यह दुनिया भी पुराने है, जैसे पुराने घर में बैठे होते हैं, नया घर सामने बनता रहता है, तो बाप भी समझेगा हमारे लिए, बच्चे भी समझते हमारे लिए बन रहा है, बुद्धी चली जाएगी नय घर तरफ, इसमें यह बनाओ, यह करो, बुद्धी उसमें ही लगी रहेगी, फिर पुराना तोड़ देंगे, ममत्तव सारा पुराने से मिटाए, नय से जुट जाता है, यह है बेहद दुनिया की बात, पुरानी दुनिया से ममत्तव मिटाना है, और नई दुनिया से लगाना है, जानते हैं ये पुरानी दुनिया, खतम होने है, नई दुनिया है स्वरग उसमें हम राजाई पत पाते हैं, जितना योग में रहेंगे ज्यान की धारणा करेंगे, औरों को समझाएंगे उतना खुशी का पारा चड़ेगा, बड़ा भारी इम्तिहान है हम 21 जनम के लिए वर्षा पा रहे हैं, साहुकार बनना तो अच्छा है न, बड़ी आयों मिले तो अच्छा है न स्रिष्टी चक्र को जितना याद करेंगे, जितने को आपसमान बनाएंगे, उतना फाइदा है राजा बनना है, तो प्रजा भी बनानी है, प्रदर्शनी में इतने धेर आते हैं, वह सारी प्रजा बनती जाएगी क्योंकि इस अविनाशी ज्यान का विनाश नहीं होता, बुद्धी में आएगा, पवित्र बन, पवित्र दुनिया का मालिक बनना है राम राज्य की स्थापना हो रही है, रावन राज्य का विनाश हो जाएगा, सत्युग में तो होंगे ही देवताएं बाबा ने समझाया था, लक्ष्मी नारायन का चित्र जो बनाते हैं, उसमें लिखना चाहिए कि ये पास्ट जनम में ये तमो प्रधान दुनिया में थे, फिर इस पुरुशार्ट से तमो प्रधान दुनिया से सतो प्रधान विश्व के मालिक बनेंगे मालिक, राजा, प्रजा सब होती है ना, प्रजा भी कहेगी भारत हमारा सबसे उंचा है, बरोबर भारत ही सबसे उंच था, अभी नहीं है, था जरूर, अभी तो बिलकुल गरीब हो गया है प्राचीन भारत सबसे सहुकार था, हम भारतवासी सबसे उंच देवता कुल के थे, दूसरे कोई को देवी देवता नहीं कहा जाता, अब तुम बच्चियां भी पढ़ती हो, फिर औरों को समझाना है ना, बाबा ने डारेक्शन दिया है ना, कैसे प्रदर्शनी आदी में तार दी जाए, सो लिख कर आओ, तुम्हारे पास चित्र भी हैं, तुम सिद्ध कर बतला सकते हो, कि उन्होंने यह पद कैसे पाया, अब फिर से यह पद पा रहे हैं, शिव बाबा से, उनका चित्र भी है, शिव है परमपिता, प्रमात्मा, ब्रम्हा, विश्नु, शंकर के भी चित्र हैं, परमपिता, प्रमात्मा, ब्रम्हा द्वारा स्थापना कर रहे हैं, विश्नु पूरी सामने खड़ी है, विश्नु द्वारा नई दुनिया की पालना, विश्नु है, राधे कृष्न के दो रूप, अब गीता का भगवान कौन ठहरा, पहले तो यह लिखो, की गीता का भगवान, निराकार, शिव है, ना कि कृष्न, ब्रम्हा सो विश्नु, विश्नो सो ब्रम्हा कैसे बनते हैं, एक ही चित्र पर समझाने में कितना टाइम लगता है, जब बुद्धी में बात बैठे, पहले पहले तो यह समझाकर, और फिर लिखना चाहिए, बाब कहते हैं, ब्रम्हा द्वारा तुमको योग बल से 21 जनम का अधिकार मिलता है, शिव बाबा, ब्रम्हा द्वारा वर्सा दे रहे हैं, पहले पहले इनकी आत्मा सुनती है, आत्मा ही धारन करती है, मूल बात है ही यह, चित्र तो शिव का दिखाते हैं, यह है परम्पिता, प्रमात्मा शिव, फिर प्रजा पिता ब्रम्हा, तो जरूर चाहिए ना, यहां प्रजा पिता ब्रह्मा के ब्रह्मा कुमारियां धेर के धेर हैं जब तक ब्रह्मा के बच्चे ना बने ब्रामन ना बने तो शिव बाबा से वर्सा कैसे लेंगे कुख की पैदाइश तो हो ना सके यह भी गाया जाता है मुख वन्शावली तुम कहेंगे हम प्रजा पिता ब्रह्मा के मुखवन शावली हैं वो गुरुवों के चेले अर्थवा फालोवर्स होते हैं यहां तुम एक बाप को ही बाप, टीचर, सत्गुरु कहते हो सो भी उनको कहते हो जो निराकार, शिव बाबा, ज्यान का सागर, नौलेज़ फुल है स्रिष्टी के आदि मध्य अंत का ज्यान देते हैं वह टीचर भी है निराकार, आकर, साकार द्वारा सुनाते हैं आत्मा ही बोलती है ना आत्मा कहती है मेरे शरीर को तंग मत करो आत्मा दुखी होती है इस समय है पतित आत्मा पतितों को पावन बनाने वाला परमपिता प्रमात्मा है आत्मा बुलाती है हे पतित पावन, हे गौड फादर अब फादर तो एक बैठा है फिर भी याद किसको करते हैं आत्मा कहती है यह हमारी आत्मा का फादर है वह बड़ा या शरीर का रचैता साकार बाप है वह बड़ा साकार तो निराकार को याद करता है अब सब को समझानी दी जाती है जबकि विनाश सामने खड़ा है पारलोक एक बाप आते ही हैं अंत में सभी को वापिस ले जाने बाकि जो कुछ भी है वहे विनाश होने का है इसको कहा ही जाता है मृत्यू लोक जब कोई मरता है तो कहते हैं फलाना परलोक पधारा शांती धाम गया मनुश्यों को ये पता नहीं है कि परलोक सत्यू को कहा जाता है या शांती धाम को सत्युक तो यहां ही होता है पर लोग शांती धाम को कहेंगे समझाने की बड़ी युक्ति चाहिए मंदिरों में समझाना चाहिए यह शिव बाबा का यादगार है जो शिव बाबा हमको पढ़ा रहे हैं शिव है पास्तव में बिंदी परन्तु बिंदी की पूजा कैसे करें फल फूल आदी कैसे चड़ाई जाएं इसलिए बड़ा रूप बनाया है इतना बड़ा रूप कोई होता नहीं गाया भी जाता है भरिकुटी के बीच चमकता है अजब सितारा बड़ी चीज हो तो साइंस वाले जट उनको पकड़ ले बाबा समझाते हैं उनको परमपिता परमात्मा का पूरा परीचे मिला नहीं है जब तक तकदीर खुले अभी तकदीर ही नहीं खुली है जब तक बाब को ना जाने ये ना समझें कि हमारी आत्मा बिंदी समान है शिबाबा भी बिंदी है हम बिंदी को याद करते हैं ऐसे समझ याद करें तब विकरम विनाश हो बाकी यह देखने में आता वह आता इसे माया का विगन कहा जाता है अभी तो खुशी है कि हमको परमात्मा मिला है परन्तु ज्यान भी चाहिए किसको कृष्ण का साक्षातकार होता है तो खुश हो जाते हैं बाबा कहते हैं कृष्ण का साक्षातकार कर बहुत खुशी में डांस आदिक करते हैं प्रंतु उनसे कोई सद्गती नहीं होती, ये साक्षातकार तो अनायास ही हो जाता है, अगर अच्छी रिती नहीं पढ़ेंगे, तो प्रजा में चले जाएंगे, थोड़ा भी सुनते हैं, तो कृष्ण पुरी में साधारन प्रजा आदी जाकर बनेंगे अभी तुम बच्चे जानते हो, शिव बाबा, हमको यह नॉलेज सुना रहे हैं, वह है ही नॉलेज फुल बाबा का फर्मान है कि पवित्र जरूर बनना है, परंतु कोई पवित्र भी रह नहीं सकते, कभी कभी पतित भी यहां छिप कर आजाते हैं, वह अपना ही नुकसान करते हैं, अपने को ठगते हैं, बाब को ठगने की बात ही नहीं, बाब से ठगी कर कोई पैसा लेना है क्या शिव बाबा की शिरिमत पर काईदे सिर नहीं चलते तो क्या हाल होगा बहुत सजाएं खानी पड़ेंगी दूसरा फिर पद भी ब्रश्ट हो जाएगा कोई भी काईदे के विरुद्ध काम नहीं करना चाहिए बाप तो समझाएंगे न तुम्हारी चलन ठीक नहीं है बाप तो कमाई करने का रास्ता बताते हैं फिर कोई करे ना करे उनकी तकदीर सजाएं तो खाकर वापिस शांतिधाम में जाना ही है पद भरश्ट हो जाएगा तो कुछ भी मिलेगा नहीं आते तो बहुत हैं परन्तो यहां बाप से वर्सा लेने की बात है बच्चे कहते हैं बाबा से तो हम स्वरग का सुरेवन्शी राजाई पत पाएंगे राजयोग है ना स्टूडन्ट स्कॉलर्शिप भी लेते हैं ना पास होने वालों को स्कॉलर्शिप मिलती हैं यह माला उन्हों की बनी हुई है जिन्होंने स्कॉलर्शिप ली है जितना जितना जैसा पास होगा ऐसी स्कॉलर्शिप मिलेगी वृद्धी होते होते हजारों बन जाते हैं राजाई पद है स्कॉलर्शिप जो अच्छी तरह पढ़ाई पढ़ते हैं, बहग गुप्त नहीं रह सकते, बहुत नए नए पुरानों से आगे निकल पढ़ेंगे, हीरे जैसा जीवन बनाएंगे, अपनी सची कमाई कर 21 जन्मों के लिए वर्सा पाएंगे, कितना खुशी होती है, जानते हैं ये वर्सा अब नहीं लिया, तो फिर कभी ले नहीं सकेंगे, पढ़ाई का शौंक होता है ना, कोई को तो जरा भी शौंक नहीं है समझाने का, द्रामा अनुसार तकदीर में नहीं है, तो भगवान भी क्या करें? अच्छा, मीठे मीठे, सिकिलधे बच्चों प्रती, मातपिता, बाप दादा का, याद, प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते। हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को यार, प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते ची धारणा के लिए पहला पॉइंट है कोई भी कार्य शिरीमत के विरुद्ध नहीं करना है पढ़ाई अच्छी रिती पढ़कर उच तकदीर बनानी है किसी को भी दुख नहीं देना है दूसरा पॉइंट है इस पुरानी दुनिया से ममत्तव मिटा देना है बुद्धी योग नहीं दुनिया से लगाना है खुशी में रहने के लिए ज्यान को धारण कर दूसरों को धारण कराना है वर्दान लाइट हाउस की स्थिती द्वारा पाप कर्मों को समाप्त करने बाले पुन्य आत्मा भव विस्तार जहां लाइट होती है वहां कोई भी पाप का कर्म नहीं होता है तो सदा लाइट हाउस स्थिती में रहने से माया कोई पाप कर्म नहीं करा सकती सदा पुन्य आत्मा बन जाएंगे पुन्य आत्मा संकल्प में भी कोई पाप कर्म नहीं कर सकती जहां पाप होता है वहां बाप की याद नहीं होती तो द्रड़ संकल्प करो कि मैं पुन्य आत्मा हूँ पाप मेरे सामने आ नहीं सकता स्वप्नवा संकल्प में भी पाप को आने ना दो स्लोगन जो हर दृष्य को साक्षी होकर देखते हैं वही सदा हर्षित रहते हैं अच्छा ओम शान्ति